Hello my dear friends, good morning all of you. मैं विवेक कुमार रोजाना की तरह लेकर उपस्थित हूं Daily Current Affairs Analysis. साथियों, आज है 10 जुलाई 2020 और वार है शुक्रवार। आज का Current Affairs का एनालिसिस लेकर मैं आया हूं। साथ ही मेरे आज का Current Affairs Analysis शुरू करने से पहले हम बात करते हैं हमारे कल के क्वेश्चन ऑफ द डे के आंसर की। साथियों, लास्ट डे हमने क्वेश्चन पूछा था, क्वेश्चन था कि निम्न में से किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने लोगों को आवश्यक स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने के लिए एक मोबाइल वैन धन्वंतरी शुरू की है? ऑप्शन ए राजस्थान ने, ऑप्शन बी गुजरात ने, ऑप्शन सी महाराष्ट्र ने और ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश ने। साथियों मेरे, mobile van Dhanvantari corona virus महामारी के चलते हुए शुरू की गई है और यह आवश्यक सेवाएं प्रदान करने के लिए शुरू की है। और ये किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने शुरू की है? तो वह भारतीय राज्य है Gujarat. Option B right answer Gujarat. हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गृह राज्य गुजरात। गुजरात ने यह योजना मोबाइल वैन धन्वंतरी रथ योजना शुरू की है। ऑप्शन बी राइट आंसर था कल के हमारे क्वेश्चन का, गुजरात। साथियों, यह जो योजना है यह अहमदाबाद नगर निगम गुजरात ने शहर भर में धन्वंतरी रथ नाम से 120 मोबाइल मेडिकल वैन तैनात किए हैं। यह एक मोबाइल वैन है जो हर घर में गैर कोविड आवश्यक स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करती है। प्रत्येक वैन की बात की जाए तो प्रत्येक वैन में एक आयुष चिकित्सक, एक पैरामेडिक और नर्सिंग स्टाफ और निगम के शहरी स्वास्थ्य केंद्र के एक स्थानीय चिकित्सा अधिकारी होते हैं। यह नियमित बाह्य रोगी परामर्श प्रदान करता है। तो ये जो है आपका धन्वंतरी रथ योजना, धन्वंतरी रथ वो एक मोबाइल वैन है जिसमें कि विभिन्न प्रकार की दवाइयाँ मिलेंगी, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगी और इसमें क्या एक चिकित्सक भी रहेगा। तो ये गुजरात ने शुरू की है। राइट आंसर था ऑप्शन बी गुजरात। साथ ही वीडियो पूरा देखें, Complete Video आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। भाग्य को और दूसरों को दोष क्या देना, भाग्य को और दूसरों को दोष क्या देना, जब सपने हमारे हैं, जब सपने हमारे हैं तो कोशिशें भी हमारी ही होनी चाहिए। और इसी मोटिवेशन के साथ शुरू करते हैं आज का Current Affairs GK क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। निम्न में से किस बैंक ने भविष्य बचत खाता सेवा शुरू की है? Option A Fino Payments Bank Limited, option B Paytm Bank Limited, option C PhonePe Payments Bank Limited, option D Amazon Payments Bank Limited. साथियों, भविष्य बचत खाता सेवा शुरू जो की है वो है Fino Payments Bank Limited. Option A right answer है फिनो पेमेंट्स बैंक लिमिटेड। साथियों मेरे, यह जो योजना है भविष्य बचत खाता योजना 10 से 18 वर्ष की आयु के नाबालिगों के लिए शुरू की गई है, यानी कि बच्चों के लिए शुरू की गई है।
भविष्य सदस्यता आधारित बचत खाता मामूली राशि का भुगतान करके खोला जा सकता है। इस नई बचत खाता योजना को बैंक द्वारा उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश में शुरू किया गया है। ये तीन राज्य हैं जहां पर फिनो पेमेंट्स बैंक ने यह सुविधा शुरू की है। भविष्य बचत खाता खोलने के बाद इसमें न्यूनतम शेष राशि रखना अनिवार्य नहीं होगा, यानी कि जीरो बैलेंस पर भी आप ये खाता खोल सकते हैं। बैंक वित्तीय वर्ष 2021 के अंत तक लगभग एक लाख भविष्य बचत खाते खोलने के लक्ष्य की ओर योजना पर काम कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या दो, निम्न में से किस राज्य ने सेल्फ स्कैन नामक एक नया मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? Option A Rajasthan, option B Gujarat, option C Madhya Pradesh, option D Paschim Bengal. साथियों सेल्फ स्कैन यह आपका कैम स्कैन की तरह है। कैम स्कैनर का आपने नाम सुना होगा, लेकिन हाल ही में भारत सरकार ने उनसठ चीनी ऐप्स को बंद कर दिया है। तो उसकी एवज में सेल्फ स्कैन नामक का एक नया मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है और ये लॉन्च किया है पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी सरकार ने। ऑप्शन डी राइट आंसर है पश्चिम बंगाल सरकार ने। पश्चिम बंगाल सरकार ने यानी कि ममता बनर्जी ने कैम स्कैनर की जगह सेल्फ स्कैन ऐप इंडिया में लॉन्च किया है। और ये जो नया एप्लीकेशन है, इस नए एप्लीकेशन यह नई एप्लीकेशन दस्तावेजों को स्कैन करने के लिए राज्य के सूचना प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा विकसित की गई है। साथियों अभी हाल ही में हुआ क्या, उनसठ चीनी मोबाइल एप्लीकेशन पर प्रतिबंध लगाया सरकार ने और यह चीनी सामानों के बहिष्कार के आह्वान के चलते किया गया है। तो इसकी जगह सेल्फ स्कैन ऐप लॉन्च की गई है। सेल्फ स्कैन ऐप पूरी तरह से सुरक्षित और सेफ ऐप है। इसके सर्वर पर कोई डेटा सेव नहीं होता है। स्कैनिंग फीचर के अलावा एप्लीकेशन पर दस्तावेजों को एडिट भी किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या तीन, दिग्गज बॉलीवुड अभिनेता कॉमेडियन जगदीप का निधन हो गया है। उन्हें किस फिल्म में किए गए सुरमा भोपाली के रोल से लोकप्रियता मिली थी? Option A Sholay, option B Andaz Apna Apna, option C Pran Mandir, option D Gali Gali Chor. साथियों सुरमा भोपाली आपने नाम तो सुना ही होगा, जिनका असली नाम तो कुछ और था, लेकिन उन्हें दिग्गज बॉलीवुड अभिनेता और कॉमेडियन जगदीप के नाम से जाना जाता था। और इनका सुरमा भोपाली का रोल जो सर्व से ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ था, ये प्रसिद्ध कब हुआ था कोई बताएगा? साथियों रिजल्ट तो दे दीजिए। साथियों मेरे बच्चों, मेरे सॉरी मेरे साथियों, सुरमा भोपाली का रोल उन्होंने किया था शोले फिल्म में, जो कि वर्ष 1975 में आई थी शोले, जिसमें अमिताभ बच्चन और धर्मेंद्र थे। उसमें इन्होंने सुरमा भोपाली का रोल किया था और इससे इनको लोकप्रियता मिली थी। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है शोले। साथियों बात की जाए तो दिग्गज बॉलीवुड अभिनेता जगदीप का मूल नाम सैयद इश्तियाक अहमद जाफरी था, लेकिन वे मंच पर रखे अपने नाम जगदीप से लोकप्रिय हुए थे। साथियों, इनकी थोड़ी सी चर्चा की जाए तो जगदीप को अमिताभ बच्चन और धर्मेंद्र की वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में आई फिल्म शोले के सुरमा भोपाली से लोकप्रियता मिली। इसके अलावा उन्हें वर्ष उन्नीस सौ चौरासी की फिल्म पुराना मंदिर में मच्छर और सलमान और आमिर खान की वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे की फिल्म अंदाज अपना अपना में बाकीलाल भोपाली यानी कि सलमान खान के पिता की भूमिका के लिए भी जाना जाता है। जगदीप की जो आखिरी फिल्म थी वह वर्ष 2012 में आई गली गली चोर थी, जिसमें उन्होंने एक पुलिस कांस्टेबल की भूमिका निभाई थी। छह दशक यानी कि 30 साल से अधिक के अपने लंबे कैरियर में उन्होंने 400 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया था, यानी कि 400 से ज़्यादा फिल्मों में वह रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या चार, जी आकाश भारत के कौन से शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं? ऑप्शन ए छियालीसवें, ऑप्शन बी छप्पनवें, ऑप्शन सी छियासठवें और ऑप्शन डी छिहत्तरवें। साथियों, युवा खिलाड़ी जी आकाश कौन से शतरंज ग्रैंड मास्टर बने? वो बने छियासठवें। ऑप्शन सी राइट आंसर है, छियासठवें ग्रैंड मास्टर बन गए। साथियों, इस बात की पुष्टि कि जी आकाश छियासठवें ग्रैंड मास्टर बने हैं, इस बात की जो पुष्टि है वो पुष्टि अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ F I D international chess federation की वर्ष 2020 की परिषद की दूसरी बैठक में की गई है। आकाश ने वर्ष 2012 में राष्ट्रीय खिताब जीता, जिसके बाद इंटरनेशनल मास्टर खिताब अपने नाम किया था। उनके साथ साथ गोवा के अमेया ओडी ने भी इंटरनेशनल मास्टर खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पांच, वैश्विक रियल एस्टेट पारदर्शिता सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? ऑप्शन ए तेईसवां, ऑप्शन बी चौंतीसवां, ऑप्शन सी उनतालीसवां, ऑप्शन डी पैंतालीसवां। साथियों, global real estate transparency index 2020 वैश्विक रियल एस्टेट पारदर्शिता सूचकांक में भारत को स्थान कौन सा मिला है? वही स्थान मिला है चौंतीसवां। ऑप्शन बी राइट आंसर है चौंतीसवां। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी चौंतीसवां। साथियों, रियल एस्टेट बाजार से जुड़े नियामकीय सुधार, बाजार से जुड़े बेहतर आंकड़े और हरित पहलों के चलते देश की रैंकिंग में एक अंक का सुधार हुआ है। वैश्विक संपत्ति सलाहकार कंपनी जे एल एल इस द्विवार्षिक सर्वेक्षण को करती है और वर्ष 2018 में भारत की रैंकिंग थी पैंतीसवीं, 2016 में छत्तीसवीं और 2014 में कौन सी थी? उनतालीसवीं। 2020 में कौन सी हो चुकी है? तो 2020 की बात की जाए तो चौंतीसवीं, एक अंक का सुधार हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छह, निम्न में से किसे UK India business council UKIBC group का मुख्य कार्यकारी अधिकारी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नियुक्त किया गया है? Option A Jayant Krishna, option B Alok Ranjan, option C Kalpit Mathur, option D Suresh Deshmukh. साथियों, यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल इसका जो सीईओ मुख्य कार्यकारी अधिकारी जो नियुक्त किया गया है वह है Jayant Krishna. Option A right answer है जयंत कृष्णा को यूके इंडिया का मुख्य कार्यकारी अधिकारी, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नियुक्त किया गया है। जयंत कृष्णा वर्तमान ग्रुप के सीईओ रिचर्ड हेडल की जगह लेंगे। इससे पहले जयंत कृष्णा ने प्रधानमंत्री कौशल भारत मिशन के सीईओ के साथ साथ राष्ट्रीय कौशल विकास निगम एनएसडीसी के कार्यकारी निदेशक और मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में भी कार्य किया है। जयंत कृष्णा भारत स्थित यूकेआईबीसी ग्रुप के पहले सीईओ होंगे। यूकेआईबीसी को ब्रिटेन और भारत के बीच व्यापार और व्यापारिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किया गया है। इसे हाल ही में स्थापित किया गया सरकार के द्वारा। नेक्स्ट, भारतीय रेलवे ने किस वर्ष तक नेट जीरो कार्बन एमिशन का लक्ष्य रखा है? ऑप्शन ए वर्ष 2023 तक, ऑप्शन बी वर्ष 2025 तक, ऑप्शन सी वर्ष 2027 तक, ऑप्शन डी वर्ष 2030 तक। तो साथियों मेरे भारतीय रेलवे, इंडियन रेलवे, दुनिया की सबसे लंबी रेलवे ने नेट जीरो कार्बन एमिशन जो रखा है वो रखा है 2030 तक, वर्ष 2030 तक। ऑप्शन डी राइट आंसर है वर्ष 2030 तक। साथियों भारतीय रेलवे ने वर्ष 2030 तक इसका लक्ष्य रखा है, जिसके लिए अपनी दशकों से खाली पड़ी जमीनों पर सोलर पावर प्लांट प्लांट लगाने की योजना बनाई है। इसके साथ ही महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट के जरिए ट्रेनों को सोलर पावर से चलाने की योजना पर भी कार्य किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, अफगानिस्तान ने अपने चार प्रांतों में शिक्षा के बुनियादी ढांचे को बेहतर करने के लिए भारत के साथ कितने समझौते किए? ऑप्शन ए दो समझौते, ऑप्शन बी तीन समझौते, ऑप्शन सी चार समझौते, ऑप्शन डी पांच समझौते। तो साथियों मेरे भारत देश ने शिक्षा के बुनियादी ढांचे को बेहतर करने के लिए अफगानिस्तान के साथ पांच समझौते किए। ऑप्शन डी राइट आंसर है। कितने समझौते किए? पांच समझौते। इन समझौतों की बात की जाए तो इन समझौतों के तहत भारत से अफगानिस्तान के नूरिस्तान, फराह, बदखशा और कपिसा प्रांतों में शिक्षा का विकास करने में मदद मिलेगी, उनमें शिक्षा को बढ़ावा मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या नौ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 10 जुलाई को यानी कि आज किस राज्य के 750 मेगावाट के एशिया के सबसे बड़े सौर ऊर्जा संयंत्र Rewa ultra mega solar plant का उद्घाटन करेंगे? Option A Uttar Pradesh, option B Madhya Pradesh, option C Maharashtra, option D Gujarat. साथियों Rewa ultra mega solar plant जिसका कि उद्घाटन आज 10 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तहत किया जाएगा, वह स्थित है मध्य प्रदेश में। ऑप्शन बी राइट आंसर है मध्य प्रदेश। साथियों रीवा जिले की बात की जाए यानी कि Madhya Pradesh, Rewa renewing energy for future पर रीवा जो जिला है वो मध्य प्रदेश राज्य में, और इसके लिए बात की जाए तो Rewa ultra mega solar plant के को मध्य प्रदेश के रीवा जिले में स्थापित किया गया है। इसकी कुल क्षमता कितनी है? इसकी कुल क्षमता है 750 मेगावाट।
साथियों, ये एशिया का सबसे बड़ा सिंगल साइट और सौर ऊर्जा संयंत्रों में से एक है। नेक्स्ट और आज क्वेश्चन क्वेश्चन संख्या 10, निम्न में से किस देश में विदेशी कामगारों को लेकर आए प्रवासी कोटा विधेयक लाया गया है? Option A Iran, option B Iraq, option C Kuwait और ऑप्शन डी सऊदी अरब। तो साथियों, विदेशी कामगारों को लेकर अप्रवासी कोटा विधेयक जो ला रहा है वो ला रहा है Kuwait. Option C right answer है कुवैत। और कुवैत देश में विदेशी कामगारों को लेकर आए प्रवासी कोटा विधेयक ला रहा है। इसे मंजूर होने के बाद 8 लाख इंडियंस यानी कि भारतीयों को वापस भारत आना पड़ेगा। और इस अप्रवासी कोटा विधेयक में खाड़ी देशों में विदेशी कामगारों की संख्या में कटौती की जाएगी। आज का नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या 11, झारखंड में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के नए प्रशासनिक भवन का नामकरण किसके नाम पर किया गया? Option A Jawaharlal Nehru, option B Shyama Prasad Mukherjee, option C Lal Bahadur Shastri, option D Vallabh Bhai Patel. साथियों, झारखंड में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के नए जो प्रशासनिक भवन है उसका नाम जो रखा जा रहा है वो रखा जा रहा है श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, जनसंघ के संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर। ऑप्शन बी राइट आंसर है श्यामा प्रसाद मुखर्जी। साथियों, झारखंड स्थित नए जो शैक्षणिक भवन उसका नाम श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर रखा जा रहा है, जो कि भारतीय जनसंघ के संस्थापक हैं और इनकी 119वीं जयंती के अवसर पर उनके नाम पर यह नाम रखा गया है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने अपना पूरा जीवन देश की एकता और अखंडता के लिए समर्पित किया। उन्होंने एक राष्ट्र एक कानून का आह्वान किया और कश्मीर में अपने जीवन का बलिदान दिया। तो मेरे प्यारे साथियों, ये था आज का हमारा current affairs का एनालिसिस। अब बात की जाए आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की, तो आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि ओफेक 16 किस देश का नया जासूस उपग्रह? Option A America, option B Israel, option C Kuwait और ऑप्शन डी कतर। और मेरे प्यारे साथियों, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। साथियों, मैं विवेक कुमार आपके उत्तर का इंतजार करूंगा। आपका कमेंट आया मैं भी आपको रिप्लाई करूंगा। आपके साथ हमेशा जुड़ा रहूंगा 24 our 7 days. Vivek Kumar आपके साथ जुड़ा हुआ है। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और लाइक के साथ साथ हमारे यूट्यूब चैनल UV Competitions को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। थैंक यू सो मच, धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ हमारे यूट्यूब चैनल UV Competitions पर। आपका दिन शुभ हो।